सागर में मंगलवार सुबै भोपाल सागर मार्ग पर ग्राम भापेल के पास कार और पुलिस के वाहन में भिलन्थ हो गई हादसे में दो यूबकों की मौके पर ही मौत होगे जबकि एक अन्निगम्भी रूप से घायल हो गया हादसा उस वक्त हुआ जब कार सवार राहत गड़ में गंता समारों में सामिल होकर गाउन लोट रहे थे हादसे की सूचना पर मोती रगठ थाना पुलिस मौके पर पहुची और घायल को अस्पताल पहुचाया पुलिस वाहन जक्तकर पुलिस लाइन में खड़ा कराया गया जानकारी की अनुसार मंगलवार को जवानों को ले जा रहे जे एन पीए के वाहन और डिजार कार के भीज भापेल के संतोस नगर के पास आमने सामने भीडंत हो गई टकर इतनी भीशन थी के कार के परखच्ची उडगे दुरगटना में कार में सवार ग्राम पाटन निवासी 28 वर्जी हेमराज पुत्र दामोदर कुर्मी और 42 वर्जी डेलन पुत्र सुखलाल कुर्मी के सिर में गंभीर चोटाई हेमराज कार में फस गया था दोनों की मौके पर ही मौत हो गई कार में पीछे बठी 41 वर्जी चोखे लाल पुत्र भगवान दास कुर्मी निवासी पाटन गंभी रूप से घायल हो गया पुलिस के अनुसारा राहतगड में रिस्तिदार के अहां सोंबार को दश्टोन समार हो था इसी दोरान हाथसा हो गया सब पोश्ट माटम की लिए जिलस पता लाया गया जिसका पोश्ट माटम कराकर पुलिस ने परिवार वालों को सौप दिया मोती नगर थाना प्रफारी सतीस्टिंग ने बताया कि तीनों युबक राहतगर में गंता कालिक्रम में गय थे लोड़ते समया हाथसा हो गया मेडिकल कॉलेज में भरती घाल चोखे लाल ने बयान दिये है मामले की जाचल रही है पुलिस का वाहन जवानों को लेकर भोपाल जा रहा था इसमें सवार कोई जवान खायल नहीं हुआ मृदक हेमराज की एक पुत्री है खेती किसानी करने वाले डेलन की पाच पुत्रिया है उनकी दो बड़ी बेटियों की साधी हो गई है पुत्री है जया है